हम्म, चुप, मैं कमा के लाता हूँ तभी तू खाती है ना। चुप, मेरे से ऊंची आवाज में बात नहीं करेगी।
तो क्या वो बीवी आपका घंटा टिकेगी? अगर बीवी को बोलोगे चुप,
मेरे से ऊंची आवाज में बात नहीं करेगी,
तो वो क्या बीवी घंटा टिकेगी? हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? मैं हूं शुभम सर ऑस्कर, आपका Oscar love guru. और आज का टॉपिक है कि बस ये पांच चीज अपना सही कर लो, सिर्फ पांच चीज, पांच चीज बोलो, पांच काम बोलो, ठीक है। ये पांच चीज आप लोग अपना सही कर लो, उसके बाद आप शादी के बाद भी हमेशा एकदम खुश रहोगे। बस ये पांच चीज पे अपना काम कर लो। बहुत आजकल देखते हो कितने Divorce हो रहे हैं, कितना मन मुटाव हो रहा है, कितने लोग का शादी नहीं हो रहा है, शादी किसी तरह हो भी जा रहा है तो उसके बाद Divorce हो रहा है, लड़ाई हो रहा है एकदम, ठीक है, पति पत्नी में एकदम लड़ाई हो रहा है, सास और मतलब सास बहू में लड़ाई हो रहा है, मतलब घर परिवार भी एकदम टूट रहा है, समझ रहे हो। बस ये पांच चीज पे काम करो, वो मैं आगे बताऊंगा कि कौन सा ये पांच काम है। वीडियो पूरा देखना भाई, एकदम एंड तक देखना। रिक्वेस्ट एकदम लाइक हो जाना चाहिए, एकदम 500 टारगेट रखा हूं, हजार लाइक कर दो एकदम मिल मिलकर आप लोग तो और अच्छी बात है। वीडियो देखने के बाद सब आप लोग शेयर भी करना, सब्सक्राइब भी करना, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि ये वीडियो दोनों के लिए है, अनमैरिड के लिए भी है, मैरिड के लिए भी है, ठीक है। अगर आप अनमैरिड लड़के लड़की या शादीशुदा आदमी या औरत हो, ठीक है, सब के लिए ये वीडियो है, ठीक है। सुनिए, आजकल आप लोग देखते ही हो कोई शादी टिक ही नहीं रही है। मतलब दस शादी हुई मान लो, उसमें से भाई एकदम छह में तो कचरे की तरह लड़ाई होती है और दस में दो Divorce, ठीक है। सहने की शक्ति है ना एकदम, मतलब कभी लड़के में प्रॉब्लम निकल गया, लड़की में प्रॉब्लम निकल गई, ठीक है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अरेंज मैरिज में लड़ाई और Divorce हो रहा है, लव मैरिज में भी भर भर के होता है। तो पहले ही आप लोगों को थोड़ा बता दूं कि कौन से पांच चीजों पे गौर कीजिएगा, और शादीशुदा भी हो फिर भी ये पांच चीज पे अभी भी वर्क करोगे तो आपका शादीशुदा जीवन बहुत अच्छा जाएगा, ठीक है। पहला पॉइंट जिस पे आपको वर्क करना है, पहला काम, पहला चीज जिस पे आपको वर्क करना है, पांच में से पहला बता रहा हूं, वो है कि भाई पैसे कमा लो। सबसे पहला काम, अगर आप अनमैरिड हो या मैरिड हो, ठीक है, पैसे कमा लो। आपके घर में अच्छा खासा पैसा आना चाहिए। बेसिक जितनी रिक्वायरमेंट है, मान लो कि महीने का बीस हजार का खर्चा है भाई, तो दस हजार एक्स्ट्रा ही कमाने का सोचो। तीस हजार खर्चा है तो दस हजार एक्स्ट्रा कमाने का सोचो। अगर लाख कमा रहे हो तो, तो और अच्छी बात है। तो सबसे पहला काम आपको ये करना है कि एक आपका सोर्स ऑफ इनकम आपका अच्छा होना चाहिए।
चाहे मेरी तरह आप यूट्यूबर ही बन जाओ, समझ रहे हो, लेकिन पैसा अच्छा आपको कमाना होगा। आप लड़की हो चाहे लड़के हो, भाई पैसे आपको अच्छे कमाने होंगे। शादी के बाद भाई क्या होता है ना, बहुत लड़कियों को, बहुत औरतों को झेलना होता है। वो घर में काम करती है तो मर्द ताना मारेगा, अरे मैं ही तो कमा के लाता हूँ ये वो, आप समझ रहे हो? तो कुछ ना कुछ सोर्स ऑफ इनकम, भले आप कम पढ़ी लिखी भी औरत हो या लड़की हो कम पढ़ी लिखी, भाई कुकिंग चैनल खोल लो यार यूट्यूब में, कुछ भी करो, सिलाई मशीन सीख लो, कुछ ना कुछ करो। अगर बहुत लड़कियां बोलती है सर मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, तो भाई ऐसा थोड़ी है कि जो पढ़ा लिखा है वही कमा रहा है। भाई आजकल तो साला जो कम पढ़े लिखे हैं वही कमा, वही ज्यादा कमा रहा है, आप समझ रहे हो। तो आजकल चेंज हो गया भाई, आजकल कितने भाई सोशल मीडिया का जमाना है भाई, यूट्यूबर कितने ब्लॉगिंग चैनल ऐसे ऐसे हैं जो कम पढ़ा लिखा है साला लाखों कमा रहा है। समझिए बात को। सिलाई मशीन, सिलाई का काम सीखने में कौन सा एकदम यूपीएससी निकालना होता है, तो कोई ना कोई सोर्स ऑफ इनकम आपका होना चाहिए। अभी स्टूडेंट हो तो भाई जल्दी से नौकरी वोकरी कुछ करो या बिजनेस स्टार्टअप करो, कुछ ना कुछ करके शादी से पहले आपका एक सोर्स ऑफ इनकम अच्छा खासा होना चाहिए, तभी जाके शादी कीजिएगा। बहुत लोग अभी शादीशुदा होंगे लेकिन अच्छा कमाते नहीं होंगे, तो भाई स्टार्ट कर दो अभी, अभी भी देर नहीं हुई भाई, अभी भी कमाना स्टार्ट करो। तो ये था पहला चीज जो आपको काम करना है, वो है पैसे कमा लो भाई। एक कोई ना कोई सोर्स ऑफ इनकम आपका होना चाहिए अच्छा, चाहे आप लड़की हो लड़का हो, मर्द हो या औरत हो, सबका कमाने का कुछ ना कुछ जरिया होना चाहिए। ऐसे ही मत बैठे रहो यार कि अरे यार कोई काम धंधा, ऐसे मत करो। शादी के बाद झेलना पड़ जाएगा, आपके पास पैसे ही नहीं रहेंगे ना, ससुराल भी जाओगे ना भाई आपको शर्म आएगी, देखोगे देखोगे कि यार मेरा साडू मेरे से ज्यादा कमा रहा है, अरे यार मेरा साला ही मेरे से ज्यादा कमा रहा है। वहां पे सब आपको बोलेंगे दामाद जी दामाद जी, आपको एकदम शर्म आएगा कि यार सच में ये दिल से रेस्पेक्ट दे रहे हैं या गाली देते होंगे कि मैं नहीं कमा पा रहा हूँ। आप समझ रहे हो? मतलब अगर आप नहीं कमाओगे ना अच्छे से, आपका कॉन्फिडेंस लेवल एकदम डाउन रहेगा। समझिए बात को, बहुत ही वल्नरेबल फील करोगे आप लोग। इवन शादी के बाद बहुत औरतें, जैसे मान लो हाउस वाइफ होती है, ठीक है, तो वो भी एक तरह का काम है, लेकिन लोग नहीं समझते हैं, लोग उस काम को कदर नहीं करते हैं। आप जैसे हाउस वाइफ हो तो आप भी घर संभाल रही हो, वो भी एक तरह का वर्क है, लेकिन ये मेरे जैसे Oscar love guru जैसे लोग समझते हैं कि बीवी अगर घर का काम कर रही है तो वो भी एक तरह का ड्यूटी है। लेकिन लोगों को डायरेक्ट ये समझ में आता है कि जो पैसे कमा के ला रहे हैं ना वही काम है। तो कहीं ना कहीं आप अगर हाउस वाइफ भी हो तो कहीं ना कहीं से भाई, ठीक है, साइड से अपना कुछ ना कुछ कमाने का जरिया वो करो, नहीं तो कहीं ना कहीं साला टोंटबाजी आपकी सासी मार देगी या ससुर ही मार देगा, ठीक है, या क्या बोलूं ननद उनद मार देगी, नहीं तो भाई पति तो मारता ही है, ठीक है। तो पहला चीज यही है सोर्स ऑफ इनकम और पैसे पे काम कीजिए। अब बात करते हैं दूसरे चीज पे जिसको ठीक करने की जरूरत है, वो ये है आपका बात करने का तरीका अच्छा, अच्छा होना चाहिए, आपका नेचर। दूसरा चीज यही बोलूंगा जो आपको ठीक करना है। पहला चीज बता दिया कि पैसे कमाओ, दूसरा चीज वो है आपका नेचर। अब मान लो कि शादी कर लिए, ठीक है, ससुराल गए, अब साली कुछ मजाक की, आपकी जो भी सालियां हैं वो मजाक करेगी, जी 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 जी। अब आपका है नेचर खड़ूस वाला, इरिटेटिंग वाला, तो जी साली का मजाक समझोगे ना, वही सुना दोगे, ये क्या बदतमीजी है, दामाद लोग का साला कोई इज्जत नहीं है क्या? भाई इतना टॉलरेशन होना चाहिए आप लोग में। साला आपसे कुछ मजाक कर दिया, या साढ़ू कुछ मजाक कर दिया, या थोड़ा खाना आपको लेट से मिला, ससुराल गए थोड़ा लेट से खाना मिला, घर बनाने में टाइम लग गया, अब वो लोग प्रेशर फील कर रही होगी ये बहुत अच्छे से बनाना है, दामाद जी आए, अब उस चक्कर में लेट हो गया, अब वहां पे खुन्नस निकाल रहे हो, दामाद का कोई इज्जत नहीं है क्या, खाना लेट से मिल रहा है, ये सब नेचर से शादी भाई आपकी टिकेगी नहीं, आपकी वाइफ को बुरा लग जाएगा, फिर वाइफ आपको सुनाएगी कि ऐसे मम्मी से क्यों बात कर रहे थे, मेरे पापा से ऐसे क्यों बात कर रहे थे। इवन मान लो आप लड़की हो, आपका नेचर बहुत ही चिड़चिड़ा वाला है, गुस्से वाला है, जल्दी शॉर्ट टेम्पर्ड हो जाती हो, आपका शादी नहीं टिक पाएगा, ठीक है। आप सास, अपनी ही सास से बहस कर लोगी, सास थोड़ा बोल दी यार दाल में नमक यार बहुत कम है, कैसे तुम बनाती हो, तो कैसे तुम बनाती हो, ये टोन आप पकड़ लोगी ना और दिल पे ले लोगी ना, वहां सुना दोगी फिर सास को। अब सास को सुनाओगी तो ये आपका पति टॉलरेट कर नहीं पाएगा, फिर वो आपको सुनाएगा, फिर आप उसको सुनाओगी, घर में एकदम दिमाग खराब सबका हो जाएगा। बस उसी में भाई क्या होता है ना, मन मुटाव होने लगता है और डिवोर्स होने लगता है। तो जो भी अनमैरिड है, अभी शादी नहीं क्यों, अगर ये सब नेचर घटिया है आपका, शॉर्ट टेम्पर्ड, गुस्सा हो जाना, ठीक है, मतलब खुद को महान समझते हो, नार्सिसिस्ट अगर कैरेक्टर है, भाई शादी होने से पहले खुद को सुधार लो। और बहुत लोग अगर शादीशुदा हैं और आपको पता है कि आपका ये सब नेचर खराब है, जुबान बहुत गंदी है, चुभने वाली बातें बोल देते हो, किसी को भी, किसी को भी सुना देते हो, तो ये सब चीज हटाइए, ठीक है, ये सब चीज हटाइए, सुधारिए, अभी भी वक्त है, नहीं तो आपकी बीवी नहीं तो आपका पत्नी भाई छोड़ के चला जाएगा। बहुत लोग हैं गुस्से एकदम हाथ उठ उठा देते हैं शादी, बहुत खासकर खड़ूस जो मर्द होते हैं ना, ठीक है, ये लोग पता नहीं अपने आप को क्या समझते हैं, एकदम औरत को साला नौकरानी समझ लेंगे अपनी बीवी लोग को, और क्या बोली मार देंगे एकदम, ठीक है। ये सब मत करो, ये सब पागलपंती हटाओ। दूसरा, दूसरा पॉइंट मैं आपको ये बताया हूं, ठीक है, कि नेचर अच्छा होना चाहिए। नेचर कितना भी पैसे कमा लो, पहला काम जो बोला पैसे कमाओ, ये कितना भी अच्छा कर लोगे ना, अगर दूसरा चीज नहीं रहा, आपका नेचर अगर अच्छा नहीं रहा, तो ये पैसे का भी कोई फायदा नहीं भाई। आप पत्नी को कमा कमा कर दे रहे हो, लेकिन उसको डेली गाली दे रहे हो, वो पत्नी आपसे प्यार करेगी, घंटे का प्यार करेगी, ठीक है। तो ये दो चीज आपको बता दिया, ठीक है। अब बात करते हैं तीसरा चीज, तीसरा काम जो आपको सही करना है वो ये है कि आप फिजिकली एकदम फिट रहना, ठीक है। आप अनमैरिड हो, चाहे अभी जस्ट शादी की हो या कुछ साल हुए हैं शादी के, भाई फिजिकली आपको बहुत फिट होना चाहिए। ये नहीं कि भाई अभी कोलेस्ट्रॉल हो गया, अभी बीपी का प्रॉब्लम हो गया, अभी थायराइड हो गया, ठीक है, अभी आप लोग को इरेक्टाइल डिसफंक्शन हो गया है। आजकल बहुत लोग मर्दों को प्रॉब्लम होता है कि पेनिस इरेक्ट नहीं होता है, इरेक्टाइल डिसफंक्शन होता है। इतना अपने टीनेज में वो मास्टरबेट किए हैं, उल्टा सीधा हरकत किए हैं, भाई इरेक्शन प्रॉब्लम होता है, सेक्सुअल डिजीज बहुत लोग को हो जाता है, ठीक है। तो ये सब चीज पे काम कीजिएगा। रोमांस और सेक्स लाइफ भी अच्छी होनी चाहिए शादी के बाद। अब नहीं तो भाई आपकी बीवी भाग जाएगी। अब बीवी आपसे एकदम मतलब अब बीवी के अंडरस्टैंडिंग पर डिपेंड करता है कि वो कितना आपको सपोर्ट करेगी। कुछ बीवियां होती है थोड़ा सा भी प्यार व्यार नहीं मिला भाग जाती है, या हो सकता है आप लड़की हो, ठीक है, तो आप में वो इंटरेस्ट बहुत जल्दी चला जाता है ये सेक्स या फिजिकल को लेके, एकदम आपको मन नहीं लगता, तो पति भाई उबने लगेगा, पति फिर छोड़ के चला जाएगा।
आप समझ रहे हो? तो फिजिकली फिट रहिए, बात सिर्फ सेक्सुअली फिट का नहीं है, बात है कोई बीमारी भी नहीं होनी चाहिए। अगर हो भी रही है तो इलाज कराओ, अगर सेक्सुअल प्रॉब्लम है जाइए भाई इलाज कराइए, एक से एक डॉक्टर है, ठीक है। मान लो शादी के बाद भी बहुत औरतें कंसीव नहीं कर पाती है बेबी को, मतलब बच्चे नहीं हो पाते हैं, या किसी मर्द में प्रॉब्लम है, स्पर्म काउंट की स्पर्म काउंट में उनको वो है, ठीक है, कम है स्पर्म काउंट, तो घबराने की बात नहीं है, जाइए भाई डॉक्टर लोग के पास जाइए, एलोपैथी जाओ, होम्योपैथी जाओ, आयुर्वेदिक जाओ, कहीं भी जाओ, इलाज कराओ, सब चीज पॉसिबल है। यहाँ लोगों के बाल साला उड़ जाते हैं सो तो उग जाते हैं, हैं लोगों के बाल उग जा रहे हैं, तो आप लोग क्या बीमारी ठीक नहीं होगा? ठीक है। तो तीसरा चीज आपको ये बोला हूं कि फिजिकली एकदम फिट होना चाहिए, कोई बीमारी नहीं, कोई सेक्सुअल डिजीज नहीं, सेक्स लाइफ अच्छा होना चाहिए, रोमांस लाइफ अच्छा होना चाहिए, ठीक है। ये सबसे ही फर्क पड़ता है। कहते हैं ना कि पति पत्नी में कितना भी लड़ाई हो, रात को बेड पे अगर अच्छे हैं दोनों तो भाई सब बैलेंस हो जाता है। तो ये बहुत हद तक सही है, समझ रहे हो। अब बात करते हैं चौथा चीज जिसको सही करना है, ठीक है। ये चौथा काम जिसपे आपको वर्क करना है वो ये है कि आपको कोई भी गलत काम का आदत नहीं होना चाहिए। अब मान लो कि आप शराब बहुत पीते हो, ठीक है, शराब पीते हो, ड्रग्स का आदत है, तो भाई आपका घर कभी बस ही नहीं पाएगा, चौपट हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले मान लो आप अनमैरिड हो, अनमैरिड हो मान लो, और बहुत ही बेवरे टाइप के हो, तो आपकी तो सबसे पहले शादी नहीं होगी। तो खुश शादी के बाद क्या होगी, जब शादी नहीं होगी तो आपको देख के ही कोई बोल देगा ये दारू पीता है, कौन बाप आपको बेटी देगा, ठीक है। तो दारू, ड्रग्स, अब ड्रग लोगे तो आंख एकदम लाल रहेगा, देख के पता चल जाएगा साला नशा में रहता है। सिगरेट भी एकदम बीस बीस डब्बा डेली फूकोगे, कहाँ से कोई बाप अपनी बेटी को देगा, ठीक है। अब मेट्रोपॉलिटन सिटीज में दिल्ली, मुंबई जैसे बड़े बड़े, चंडीगढ़, ये सब शहरों में भी लड़कियां आजकल एकदम शराब पीती है, एकदम दारूबाज निकल चुकी है, भाई साफ पता चल जाएगा बेमरी है लड़की। तो ये सब गलत काम आपको हटाना होगा। इवन शादी के बाद भी बहुत मर्द होते हैं दारू पी के घर पे आते हैं, अब जाओ तमाशा कर रहे हैं, बीवी को बोल रहे हैं
मेरे सुनना तमीज से बात करेगी। चुप, मैं कमा के लाता हूँ तभी तू खाती है ना। चुप, मेरे से ऊंची आवाज में बात नहीं करेगी।
तो क्या वो बीवी आपका घंटा टिकेगी? अगर बीवी को बोलोगे चुप,
मेरे से ऊंची आवाज में बात नहीं करेगी,
तो वो क्या बीवी घंटा टिकेगी? तो दारू, सिगरेट, ड्रग्स, ठीक है, ये सब भाई गलत आदत नहीं लगाना है, गलत संगति लोग संगति में भी नहीं फंसना है, ठीक है। कोई मतलब गलत काम कर रहे हैं इधर उधर, भाई प्रोस्टिट्यूट मार्केट ले जा रहा है आपका दोस्त लोग, ये सब नहीं करना। अच्छी आदत आप लोगों को लगानी है। जो भी गलत आदत है, ठीक है, अनमैरिड हो तो अभी हटा दो, नहीं तो शादीशुदा हो तो अभी भी वक्त है भाई, गलत चीजों से मुक्त हो जाओ, गलत आदतों से मुक्त हो जाओ। अब बात करते हैं पांचवा चीज जिसको एकदम सही करना है, ठीक है। ये पांचवा काम जिस पे आपको वर्क करना है, मतलब ये पांचवा पॉइंट जिस पे आपको वर्क करना है वो ये है कि आपको एकदम लॉयल रहना होगा। यही वो पांचवा चीज है जिसको सही करना है। आपका नेचर एकदम लॉयल वाला होना चाहिए। ये नहीं कि भाई शादी हो गया, ठीक है, उसका साला इधर सो रहे हो, उधर सो रहे हो, उधर पटा लिए। आजकल सिर्फ ऐसा नहीं है कि शादी के बाद सिर्फ मर्द ही भाई इधर उधर कर रहे हैं, कितनी औरतें हैं जो इधर उधर जा रही है। पति दे दिया आजादी, ठीक है, या नौकरी वोकरी लग गई तो आजकल नौकरी में भी जा रहे हैं, क्योंकि आते रहते हैं मुझे कॉल, नौकरी भी करने जा रही है तो वहां बॉस ही पटा लिया, बॉस ले जा रहा है ओयो, एक्स्ट्रा पैसा मिल जा रहा है, ठीक है, बस घर ला रही है, अब मेकअप खरीद रही है, ये खरीद रही है। तो ऐसा नहीं है मैं मर्द हूं, ऐसा नहीं है कि औरतों की जबरदस्ती तारीफ करूं, कई औरतें चक्कर चला रही हैं, ठीक है, मर्द तो है ही, वो तो भाई क्या मैं बोलूं, मर्द तो भर भर के चला रहे हैं, लेकिन औरतें भी कम नहीं है आजकल। शादी के बाद औरतें भी इधर तो एक बहाना बना देगी, नहीं सर मेरे पति खुश नहीं रखते। अरे खुश नहीं रखते तो यार बात तो करो बैठ के कि मैं तुमसे खुश नहीं हूँ। इसी तरह बिन बोल रहे भाई आप भी इधर उधर मजे मारोगे, और अधिकतर मर्द भाई अपनी बीवी से खुश नहीं, इधर उधर जा रहे हैं। तो ये सब मत करो, समझ रहे हो? ये सब फिर क्या होगा ना, आप बाहर मजे मारोगे, अपनी वाइफ या अपने हस्बैंड को आप इनपुट ही नहीं दे पाओगे, खुशी नहीं रख पाओगे, इमोशनली बोलो, सेक्सुअली बोलो, चाहे जैसा भी बोलो, ठीक है। तो भाई कहीं ना कहीं आपका पार्टनर भाई आपसे दूर होने लगेगा। बहुत लोग अभी मान लो अनमैरिड भी हो गए और अभी भी आ, अभी ही आप लोग इधर उधर करने वाला नेचर है, मतलब एक पार्टनर आप लोग का टिकता नहीं है, ठीक है, इधर भी सोगे उधर भी सोगे भाई। तो शादी के पहले ही ये ये चीज ना सुधार लो, क्योंकि शादी के बाद होगा कि इधर उधर टेस्ट करने का आपको चस्का है तो भाई आदत से हो जाओगे, आदत से तो लाचार हो भाई, रह नहीं पाओगे अपनी बीवी अपने पत्नी के पति के साथ, अंदर अंदर दिमाग आपका खराब होगा, तो इससे क्या होगा, आपका घर ही नहीं बसेगा, आप खुश ही नहीं रह पाओगे, समझ रहे हो? तो यही वो पांच काम है, मैं तो बोलता हूं नोट्स बना लो, ठीक है, यही वो पांच काम है जिसपे आपको काम करने की जरूरत है, पांच काम है जिसपे आपको काम करने की जरूरत है, यही पांच चीज सही कर लो अपना, ठीक है, बाकी भगवान भरोसे। ये पांच चीज काम कर लो, ये पांच चीज ठीक कर लो, एकदम खुश रहोगे शादी के बाद, बाकी भाई सॉरी बाकी भगवान भरोसे। आप बस मेहनत कर सकते हो, आप बस एफर्ट कर सकते हो, आप बस खुद पे काम कर सकते हो, खुद को सही कर सकते हो। बाकी फिर भी रिलेशनशिप नहीं जमा, वो नहीं जब वो तो भाई अब ईश्वर पे छोड़ना होगा आपको, सब चीज आपके हाथ में नहीं है, बस जितना आपके हाथ में है वो कर दो, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, एकदम लाइक मारिए भाई, इतने अच्छे से बताया हूँ, हजार टारगेट रखा हूँ, ठीक है, अभी तो 500 टारगेट है, लेकिन हजार भी लाइक हो जाए तो मजा आ जाए। और दबा के शेयर करो भाई, शेयर कहीं भी कर दो लेकिन करो, सब्सक्राइब तो एकदम कीजिए ही। मेरे से डायरेक्टली जुड़ना चाहते हो, love tips लेना चाहते हो, कुछ Marriage tips लेना चाहते हो, शादी नहीं हो रही है या पति भाग गया, पत्नी भाग गई, बॉयफ्रेंड इशू, गर्लफ्रेंड इशू, जो कुछ पूछना है ऊपर व्हाट्सएप नंबर दिया है, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, डायरेक्ट कॉल भाई कोई नहीं उठाएगा, मैसेज कीजिए, ठीक है, व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिए, पेमेंट की डिटेल मिलेगी, ठीक है, आप काउंसलिंग फी पे कीजिए, फिर मैं आप लोग को काउंसलिंग दूंगा, ठीक है। आ, एक और चीज, आ, मेरा एक, मे, आ, मेरा और मेरी वाइफ का एक ब्लॉगिंग चैनल है, Oscar couple blog, link description box में है उस चैनल की, उस चैनल को भी सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, वीडियोस देखिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, टेक केयर, गुड बाय। मुझे चाहो तो इंस्टाग्राम फेसबुक पे फॉलो कर सकते हो। चलिए बाय।